दोस्तों अक्सर हम कुछ विशेज प्रकार के स्कूलों के बारे में सुनते रहते हैं तो आज हम ऐसे ही कुछ एक-दो स्कूलों की बात करेंगे जैसे कि सैनिक स्कूल है, मिलिटरी स्कूल है और इन दोनों स्कूलों के अलावा देखिए, स्काउट और गाइड इसके बारे में भी आपके मन में काफी प्रस्न आते होंगे और आज हम इनी सबी के बारे में चर्चा करेंगे तो चलिए सबसे पहले हम सैनिक स्कूलों की बात करते हैं देखिए सेना जो हमारी भारती सेना है इसका जो अधिकारी समवर्ग होता है उसमें अलग-अलग छेत्रों के अलग-अलग वर्गों के लोग होते हैं जो अधिकारी होते हैं और उन अधिकारियों में छेत्रियता या वर्ग की जो भावना है उस भावना को समाप्त करने के उ सैनिक स्कूलों की स्थापना की गई अब देखिए यहां पर हम कुछ बिंदों को लेते हैं जैसे कि सैनिक स्कूल स्थापित करने के पीछे क्या उद्दे से रहे क्या इनके लक्स है और क्या इनसे जो फाइदा है चात्रों को वो क्या फायदा है तो चलिए हम बात करते हैं कि सबसे पहले तो इसके लग्स क्या है तो देखिए युवाओं में सारिरिक और मानसिक बोदिक विकास के लिए सैनिक स्कूलों की स्थापना की गई और इसके अलावा विशेश वर्ग का जो प्रभूत्व था उस प्रभूत्व को रोकने के लिए इन स्कूलों की स्थापना हुई और सभी को मुका देने के लिए और बहतर सैनिक विक्सित करने के लिए इन स्कूलों की स्थापना की गई देखें दोस्तों आम आदमी की पहुंच पब्लिक स्कूलों तक बढ़ाने के लिए और साथ ही सेनेबल तक पहुंच बढ़ाने के लिए इन स्कूलों की स्थापना की गई और यह जो स्कूल है यह रक्षा मंतराले के अधीन कारिय करते हैं और यहां पर जो चात्र चात्राएं अध्यन करते हैं उनको हम केड़ेट करते हैं और इन स्कूलों से जब चात्र बार्वी उत्तिर्ण हो जाता है तो उसे NCC का B Certificate भी प्रदान किया जाता है जो कि उसके भावी जीवन में काफी महतोपूर्ण होता है कई अच्छे अच्छे नोक्रियों के लिए अच्छे अच्छे पदों पर पहुँचने के लिए वहाँ पर लाबदा एक सिद्ध होता है देखे बात करते हैं इसके जनक की सैनिक स्कूलों की जो इस्थापना हुई वो ततकालीन रक्षा मंतरी वी के कृष्ण मेनन उनके द्वारा इन स्कूलों की स्थापना की गई और ये स्कूल रक्षा मंत्राले की सैनिक स्कूल सोसाइटी है उसके द्वारा संचालित किये जाते हैं देखिए बात करते हैं कि सबसे पहला सैनिक स्कूल हमारे देश में कहां और कभी स्थापित किया गया तो देखिए 1960 में लखनव में परतम सैनिक स्कूल इस्थापित किया गया और उसके बाद में 1961 में राजस्तान के चितोड में सैनिक स्कूल इस्थापित हुआ और ये लखनव का जो सैनिक स्कूल है यहाँ पर पहली बार छात्राओं को बालिकाओं को मुका दिया गया इन स्कूलों में एडमिसन के लिए और लखनव का ये सैनिक स्कूल रक्सा मंतरा लेके अंडर काम नहीं करता है वो राज्य सरकार के अधीन काम करता है बात करते हैं इसमें प्रवेश को लेकर तो देखिए इसमें प्रवेश जो है वो six class से प्रारंब होता है और देखिए बाद में जब चातर चातर आए जब यहां से उतीन होते हैं तो NDA की जब service अगर वो करना चाहें तो वहाँ पर वहाँ पर उनका कोई साथ साथ कार नहीं ह 27 सेनिक स्कूल संचालित हैं और राजस्थान में दो संचालित हैं जिन में से पहला है 1961 में इस्ताफित चितोड का सेनिक स्कूल और दूसरा है जुन-जुन में जो की 2018 में इस्ताफित किया गया तो यह तो हो गई हमारे सेनिक स्कूलों की बात और अब हम बात करेंगे military रक्सा कर्मी जो है उनके बालकों के लिए गुणवत्ता परक शिक्सा उपलब्द करवाने के उद्देशे से भारत में मिलिटरी स्कुलों की इस्ताफना की गई और मिलिटरी स्कुलों का जो आदर्स वाक्य है जिसे नारा भी हम कह सकते हैं वो है शीलम परम भूसनम और अगर हम मिलिटरी स्कुलों के संगटन की बात करें तो रक्सा मंतरा लेके अधीन मिलिटरी ट्रेनिंग का महानिदेशक होता है और उसके अधीन जो है महानिदेशक के अधीन ये मिलिटरी स्कुल संचालित होते हैं और हमारे देश में वर्तमान में पांच मिलिटरी स्कु में स्थाफित किया गया लेकिन इसका जो नाम है वो military school नहों करके और इसके जो सस्थाफ़कते उनके नाम से यह school संचालित किया गया स्थाफित किया गया और क्या नाम था मित्रो जार्ज रोयल military school और 1954 में इसका नाम बदल करके Indian military school और 1954 में इसका नाम बदल करके Indian public school conference के सदस्य इसमें जोड़ा गया और 1966 में इसका नाम फिर बदला गया और military school किया गया और उसके बाद में अंतिम बार 2007 में राश्ट्रिय military school यह नाम किया गया यह हो गया हमारा military school और हम बात करेंगे और अब हम बात करेंगे scout and guide के बारे में नव यूगों का सरवाइगिन विकास करने के उदेश्य से अरतात मानसिक विकास, सारी रिक विकास, धार्मिक विकास, सामाजिक और बोधिक विकास इसके उद्देश्य से बारत में escort and guide की सुरुआत की गई अर्तात हम यह कह सकते हैं कि भारत में जिम्मेदार नागरिक तयार करने के उद्देश्चे से स्काउट एंड गाइड की सुरुवात की गई और स्काउट एंड गाइड क्या है दोस्तों देगे एक एक आंदोलन हम इसे कह सकते हैं जो की नवियोकों के द्वारा स्वेम सेवी और इसके अलावा गैर सरकारी और वर्दीधारी और सेक्सिक आंदुलन है ठीक है और अगर हम स्काउट और गाइड के इस सब्द की अगर हम अर्थ की तरफ ध्यान दें तो इसके कई अर्थ निकलते हैं देखिए जैसे कारी है कई प्रकार से इसके अलग-अलग अर्थों में इसको प्रयोग किया जाता है स्काउट और गाइड किन सिद्दान्तों पर काम करता है बात करते हैं इसके बारे में देखिए तीन सिद्दान्तों पर स्काउट और गाइड कार्य करता है पहला है इस्वर के परती कर्त कर्तव्य पालन और तीसरा है स्वयम के परती कर्तव्य पालन इन तीन सिर्धार्थों पर Scout or Guide कार्य करता है और Baden Powell उन्होंने इसके जो उद्दे से बताए है Scout or Guide के वो कुल मिला करके पांच उद्दे से बताए है चरित्र निर्मान, समासेवा स्वास्थ, हस्त कोसल और धार्मिक्ता और देखिए Scout or Guide की जो प्रार्थना होती है वो हमने भी बच्पन में हमारी स्कूल में वो प्रार्थना कई बार गाई है दयाकरदान भक्ती का ये जो प्रार्थना है Scout or Guide की प्रार्थना है और Scout or Guide का जो गीत है वो है जंडा उंचा सदा रहेगा अब बात करते हैं कि भारत में Scout or Guide का प्रारंब या शुरुवात कैसे हुई तो देखिए 1907 में Lord Baden Powell द्वारा Scout Guide की शुरुवात भारत में की गई तो कि बालकों के लिए थी और उसके बाद में 1909 में Lady Baden Powell द्वारा बालिकाओं के लिए Guide की इस्थाफना की गई और देखिए ये कहां पर शुरुवात की गई तो देखिए Scout के लिए इसकी सुरुवात बैंगलोर से की गई और उसका नाम था विसप कोटन स्कूल और 1911 में मद्यप्रदेश के जबलपूर में Guide की सुरुवात की गई और भारत में Scout और Guide को देखिए प्रसिद्धी दिलाने का इसको स्रे दिलाने का इसको फैलाने का जो कारी किया वो मदन महन मालवी है इसके अलावा एनी बिसेंट और स्री राम वाचपेजी इनके द्वारा ये कारी किया गया 1950 में इसका पंजी करण हुआ और देखिए विस्व स्काउट ब्यूरो इसका जो मुख्याले है वो चेनेवा में है और भारत का स्काउट ब्यूरो वो नई दिल्ली में है दोस्तों बाइस फरवरी को स्काउट और Guide दिवस मनाये जाता है और स्काउट और Guide का जो एसिया परसांद जो मुख्याले है एसिया परसांद छेत्रगा वो है मनीला में जो कि फिलिपीन्स की राध्दानी है